प्यारे बंधुओं, मैं अपने इस वीडियो में चर्चा करने जा रहा हूँ rat hole in coal bunkers. Rat hole in coal bunker से संबंध है कि जो कोयला हम फीड करते हैं बंकर में बॉयलर को सप्लाई करने के लिए, उसमें जैमिंग हो जाता है। वो कोयला अंदर में इतना जम जाता है कि वो फ्लो होके नीचे नहीं जाता है, कोल मिल में नहीं जाता है, जहाँ पल्वराइजेशन होता है, वहाँ पल्वराइज होकर के फिर बॉयलर में नहीं जाता है। इसलिए जो है फिर स्टीम जनरेशन और पावर प्लांट चलाना बड़ा मुश्किल हो जाता है। ये समस्या पर्टिकुलरली मानसून में बहुत ज़्यादा आती है और कोयला गीला होने से ही आती है। कभी-कभी कोयला मॉइस्ट हो जाता है तो भी आती है। तो कोयला गीला होने के बाद जब ये समस्या आती है तो उसको सफाई करना कोल बंकर के अंदर बड़ा डिफ़िकल्ट होता है। बिल्कुल से एक RAT HOLE, एक छोटा सा होल के बराबर संभवतः बच जाता है और उसी से कोयला जाते रहता है, जिससे जो पावर स्टेशन चलना मुश्किल हो जाता है। इस कोल बंकर को सफाई करना एक बहुत बड़ा हरकुलियन वर्क है, क्योंकि जिस बंकर में रखा रखा जाता है वो बंकर के जो है थिकनेस बहुत मोटा होता है। जैमिंग हो जाने के बाद कई बार जो है लेबर को लगा कर इसको हैमरिंग किया जाता है। लेबर भी थोड़ा हैमरिंग करने के बाद वो थक जाते हैं और ज़्यादा इफेक्टिव होता नहीं है, रादर नो इफेक्टिव पर जैसा रहता है, कुछ उसे फ़ायदा होता नहीं है। तो इस तरह जो है उससे हमको उसकी सफाई और हैमरिंग करके उस कोयले को डिसलॉज नहीं कर पाते हैं। कहीं-कहीं जो है हम एयर ब्लास्टर लगा के रखते हैं। एयर ब्लास्टर आजकल कहीं-कहीं डिजाइन में भी दिया हुआ है। तो एयर ब्लास्टर का भी मेंटेनेंस तो बहुत लगे रहते हैं, ऊपर से नीचे तक बंकर की ऊंचाई काफ़ी होती है, तो ऊपर से नीचे तक वो एयर ब्लास्टर लगे रहते हैं। उसको चलाने से हमको फ़ायदा होता है, लेकिन उससे भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा नहीं होता है, क्योंकि वो जम जाने के बाद इतना मोटा लेयर हो जाता है और जम जाने के बाद उसका वो जो है कोल बंकर का अपना भी मोटाई काफ़ी होती है, तो इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा नहीं होता, थोड़ा फ़ायदा तो ज़रूर होता है। तो एयर ब्लास्टर चलाने से हमको एक काम हो जाता है, लेकिन एयर ब्लास्टर जो है ये सब जगह लगा नहीं रहता। आजकल कहीं-कहीं डिज़ाइन में मैं देखता हूँ कि लगा हुआ है, तो इसको मानसून के पहले जो है मेंटेनेंस करा के प्रिपेयर करना चाहिए, नहीं तो एक्चुअल समय में इसको मेंटेनेंस करना बहुत बड़ा काम हो जाएगा, क्योंकि इसकी संख्या काफ़ी होती है और इसमें बहुत मेंटेनेंस बड़ा ग्रुप लगता है और जो है इसमें मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल वर्क काफ़ी इन्वॉल्व रहते हैं।
और जहाँ ये भी डिज़ाइन में नहीं दिया हुआ है वहाँ पर जो हम अलग से वाइब्रेटर लगा करके इसको करने का प्रयास करते हैं, वो भी इफ़ेक्टिव नहीं होता है। ये सब देखा हुआ है, इफ़ेक्टिव नहीं होता है, बहुत टायर्टसम होता है, अल्टीमेटली आदमी टायर्ड हो जाता है और मैनेज करता है मानसून में जैसे तैसे प्लांट को मैनेज करता है। और वर्चुअली कई बार तो जनरेशन ही घटाना पड़ता है, क्योंकि हम कोयले में बंकर नहीं डाल पाएंगे तो जनरेशन होने का सवाल ही नहीं पैदा होता। जहाँ RAT HOLE बन जाता है, कोल बंकर भरने में बिल्कुल समय नहीं, कोयला उसमें अटता ही नहीं है, जगह ही नहीं होता है, तो कोल बंकर भरने में भी ज़्यादा समय लगता है और खाली होने में भी ज़्यादा समय लगता है, क्योंकि कोल थोड़ा ही निकल पाता है, वो संभवतः कभी-कभी नहीं भी निकल पाता है। तो ये इतना बड़ा काम हो जाता है कि उस समय ये समस्या बहुत भारी खड़ी हो जाती है। तो इस, इस समस्या, अच्छा एक चीज़ और बता दूँ, कहीं कहीं कोल बंकर जो का डिज़ाइन जो होता है रेक्टेंगुलर शेप का होता है या स्क्वायर शेप का होता है, जिसमें चार कॉर्नर होते हैं। ऐसे जहाँ बंकर हैं वहाँ ये समस्या और भी ज़्यादा होती है। दूसरे लोकेशन में भी इस तरह के बंकर होते हैं कई जगह, तो इसमें बहुत ज़्यादा समस्या होती है। इस तरह में जो है कॉर्नर में कोयला जमने का और जैमिंग होने की समस्या बहुत ज़्यादा होती है, तो उसको साफ़ करना और भी मुश्किल हो जाता है और समस्या बहुत विकट हो जाती है, पर्टिकुलरली मानसून में। बाकी नॉर्मली ज़्यादातर पावर स्टेशन में सर्कुलर शेप का ही बंकर रहता है। सर्कुलर शेप में वैसे जैमिंग कब होती है, दूसरे मौसम में तो सवाल ही नहीं पैदा होता है, लेकिन इसमें भी होती है जैमिंग और ये इसमें मानसून में होती है। तो ये जितने उपाय हैं, ये वो सभी उपाय जो है मैं देखा हूँ कि कोई इफ़ेक्टिव नहीं होता है, बहुत लेस इफ़ेक्टिव होता है। उससे अपना पावर स्टेशन का जनरेशन चलाने में काम नहीं आता है, वो ज़्यादा इफ़ेक्टिव नहीं होता है। तो इसके लिए क्या किया जाए? इसके लिए एक हमने उपाय सोचा है, बड़ा सिंपल है, बड़ा सिंपल है, लेकिन हम इसको अभी तक कहीं ट्राई तो किया, लोग किया नहीं। हो सकता है कि किसी मैन्युफैक्चरर को पता चले तो इस तरह के डिज़ाइन जो है मार्केट में उतार दे, पावर स्टेशन को सप्लाई करे तो इजी हो जाएगा, लेकिन ये घर में बन सकता है। इस ये जो है एक जो है 10-15 एम एम का सरिया ले करके उसको राउंड शेप में मोड़ करके, जैसा मैं चित्र में दिखला रहा हूँ, मुझे मेरे पास अच्छा चित्र दिखाने का और अरेंजमेंट तो नहीं है जिससे मैं दिखा सकूँ। इस तरह का जो है एरो टाइप का सरिया मोड़ मोड़ करके एक साथ जो है बना देना चाहिए बहुत सारे, और इस तरह के बना करके एक रस्सी में बांध देना चाहिए। रस्सी में बांध दीजिए, चाहे पतला five M M ten M M के सरिया के साथ वो बंकर के हाइट के बराबर इसको रख लीजिए। बंकर के हाइट के बराबर रख दीजिए, नीचे से ऊपर तक इसको डालिए और नीचे से ऊपर खींचने से जो ये एरो टाइप का जो कॉर्नर बने हुए हैं कोयले में घुस जाता है। कोयला गीला रहता है, उसमें घुसने में कोई भी परेशानी नहीं होती, आराम से चला जाता है।
और इस तरह से खींचते रहने से, थोड़ा सा भी कुरेदने से वो अपने आप डिसलॉज होने लगता है। ये बहुत डिफ़िकल्ट नहीं है, बहुत ये आसान भी है और अपने आप अपने आप फीटर और लो ये कोई भी आराम से बना देगा। किसी फीटर को बता दीजिए बना देगा। ऐसे कोई आठ दस बना के रख देने से, एक दो लेबर लगा करके कर देने से ये समस्या हल हो जाएगी। इसमें क्या है कि रस्सी लगाइए या फाइव टेन टेन एम एम का कोई पतला रॉड डालिए जिसे थोड़ा प्रेशर भी बन सके, वो अंदर तक ले जाइए, अंदर से ऊपर खींचिएगा, ये सब धीरे धीरे निकल जाएँगे। तो इससे जो है ये कोल बंकर की सफाई हो जाती है। अदरवाइज जो है rat hole in coal bunker से रियली वेरी डिफ़िकल्ट। मैं उस बंकर की बात चल रहा हूँ जहाँ ट्रिपर से हम फीडिंग कर रहे हैं। वैसे जो है जहाँ भी कोल बंकर्स हैं, जहाँ भी किसी टाइप के बंकर्स हैं, ये समस्या तो आती ही है और बरसात में तो अवश्य ही आती रहती है और इस समस्या को ये झेलना जो है बहुत मुश्किल काम हो जाता है। तो इस समस्या को इस तरह के बनावट से हम आसानी से ये निपट लेते हैं। एक बार मैं फिर दिखला रहा हूँ ये कैसे बनाना है। इसको दे करके संभवतः इसके ये वाला जो पोर्शन है ये लोहे के बने होते हैं। लोहे को बुन करके एरो टाइप का बना करके, एरो टाइप का बना करके मोड़ लीजिए, ऊपर रस्सी से बांध लीजिए, रस्सी से बांध लीजिए, यहाँ पर बांध लीजिए, नहीं तो यहाँ पर रॉड भी डाल सकते हैं, थोड़ा सा उसे प्रेशर बनता है और डाल दीजिए। एक दो लेबर लगा देने से तो सभी बंकर को सफाई कर लेंगे। इसमें बहुत ही बहुत ईजी है। इसको कहाँ से घुसाएंगे? इसको बंकर के टॉप से जो ग्रिल लगे होते हैं, ग्रिल को थोड़ा हटा दीजिए, उसको डाल दीजिए और डाल करके उसको सभी कोने में डाल डाल करके इसको सफाई करिए तो ये आराम से हो जाता है। ये बहुत बड़ा डिफ़िकल्ट ऑपरेशन नहीं है बहुत, लेकिन बहुत यूजफुल है। इतना यूजफुल कि कहने का नहीं है। इस तरह का प्रयोग अभी तक किसी पावर स्टेशन में संभवतः नहीं किया गया है, क्योंकि जहाँ तक मेरी जानकारी है, क्योंकि हमने तो काफ़ी पावर स्टेशन को घुमा है, देखा है, जानता हूँ। और मेरे पास तो एक बार बहुत दूर से आ, एक बार टेलीफोन आया था, उनका वो खैर रेक्टेंगुलर शेप का कोल बंकर था, उनके यहाँ जैमिंग जो है बहुत समस्या थी। वो पूरा मैं बहुत दूर का टेलीफोन था, I mean one of the extreme corner of the India से आया था मेरे पास, तो उनको ये समस्या हल नहीं कर पाए थे। खैर ये समस्या को कुछ सोल्यूशन हमने बताया, संभवतः वो लोग कर पाए होंगे या ये समस्या हल हो गई होगी। तो ये काम करने से हमारा रैट होल क्लीनिंग में बहुत सुविधा होती है, बहुत आसान भी है। इसको सभी पावर स्टेशन से मेरा अनुरोध है, पार्टिकुलरली जो कोल हैंडलिंग प्लांट में काम करते हैं, कि इसको ट्राई करें और इसका फ़ायदा उठाएं। इसके साथ मैं अपनी वीडियो को मैं विराम दे रहा हूँ। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।